हेलो स्टूडेंट, मैं Ravikant Kumar R K Gyandeep coaching centre में आपका बहुत बहुत स्वागत है। और आज जो है से हमने साइंस का कुछ OBJECTIVE QUESTION लेकर आए हैं जो 2021 एग्ज़ाम के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। ठीक है, आइए हम देखते हैं बारीकी के यानी कि प्रत्येक के क्वेश्चन को हम अच्छे से डील करते हैं। पहला क्वेश्चन दिया है क्या, ऐसे पदार्थ जिनसे होकर प्रकाश आसानी से पार कर जाता है क्या कह, कहते हैं? मैंने ऐसा पदार्थ जिनसे होकर प्रकाश आसानी से पार कर जाता है क्या कहते हैं? तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, उसे हम पारदर्शी कहते हैं। क्या कहते हैं? पारदर्शी उसको कहते हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन दिया है क्या, पारदर्शी के मतलब क्या होता है कि जैसे ही प्रकाश मतलब उस वस्तु में जाएगा तो उस वस्तु से आपको आर पार क्या प्रकाश हो जाएगा। जैसे मैं ललटेन का साफ शीशा ले लीजिए, आपका एकदम साफ होता है, जैसे इसमें प्रकाश जब वहाँ उसमें बढ़ता है तो प्रकाश आपको क्या है चारों तरफ छितर जाता है, तो उसको हम बोल देंगे पारदर्शी। दूसरा क्वेश्चन दिया है क्या कि वस्तु से छोटा और आभासी प्रतिबिंब किस दर्पण से प्राप्त होता है? माने वस्तु से छोटा और आभासी प्रतिबिंब किस दर्पण से प्राप्त होता है, ठीक ना। तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा कि उत्तल दर्पण से आपको प्राप्त होता है। अगला क्वेश्चन दिया क्या कि अवतल दर्पण की फोकस दूरी उसकी वक्रता त्रिज्या की क्या होती है? तो उसकी आधी होती है। क्या होती है? आधी। आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? आधी होती है। अगला क्वेश्चन दिया है कि मोटर गाड़ी के साइड मिरर में कौन सा दर्पण लगा रहता है? तो मोटर गाड़ी के साइड मिरर में आपका जो दर्पण जो लगा होता है बगल में, वह आपका दर्पण के नाम क्या है? उत्तल दर्पण है। क्या है? उत्तल दर्पण है। अगला क्वेश्चन दिया है क्या कि उत्तल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब होता है, माने उत्तल दर्पण में जो प्रतिबिंब बनता है वह कैसा होता है? तो आपका उत्तल दर्पण में बना प्रतिबिंब क्या होता है? तो आपका काल्पनिक और क्या होता है? सीधा होता है। क्या होता है? काल्पनिक और सीधा होता है। अगला क्वेश्चन दिया है क्या कि अगर अवतल दर्पण में वस्तु मुख्य फोकस पर रहती है तो उसका प्रतिबिंब कहाँ होता है? अगर अवतल दर्पण में वस्तु मुख्य फोकस पर रहती है तो उसका प्रतिबिंब कहाँ होता है? तो उसका प्रतिबिंब जो होता है से अनंत पर होता है। कहाँ होता है? अनंत पर होता है। अगला क्वेश्चन दिया क्या कि दाढ़ी बनाने के लिए किस दर्पण का उपयोग किया जाता है? तो दाढ़ी बनाने के लिए जो हम जिस दर्पण का उपयोग करते हैं उस दर्पण का नाम क्या है? आपका राइट आंसर अवतल दर्पण हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन दिया है क्या कि जब आपतन कोण का मान क्रांति कोण के बराबर होता है तब आपतन कोण होता है कितना डिग्री का होता है? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा क्या कि नब्बे डिग्री का होता है। अगला क्वेश्चन दिया है कि पानी में हवा का बुलबुला चमकीला दिखाई देता है, इसका कारण क्या है? तो इसका कारण जो है सबका पूर्ण आंतरिक परावर्तन है। क्या है? पूर्ण आंतरिक परावर्तन है। अगला क्वेश्चन दिया है कि उत्तल लेंस की फोकस दूरी 25 सेंटीमीटर है तो उसकी क्षमता होगी कितना? तो उसकी क्षमता जो होगा से चार डायोप्टर होगा, ठीक ना। देखिए इसमें एक हम बता देना चाहते हैं कि आपका जो चार डायोप्टर जो है कैसा है, तो आपका एक फार्मूला होता है इसका है, तो इसका फार्मूला क्या है कि P बराबर, ठीक ना, P बराबर सौ बटा एफ होता है, ठीक ना। ये किसके लिए होता है? ये इसलिए होता है कि अगर वह कोई फोकस दूरी सेंटीमीटर में दिया हुआ रहे तब इसका फार्मूला होता है कि P बराबर सौ बटा एफ होता है। अगर कोई मीटर में रहता है तो आपका फार्मूला होता है P बराबर वन बटा एफ होता है, ठीक है। तो यहाँ आपका सेंटीमीटर में दिया था तो सेंटीमीटर के लिए आपका फार्मूला ए है, ठीक है। तो P बराबर आपका हो जाएगा, देखिए पच्चीस सेंटीमीटर दिया है ना आपका फोकस दूरी, तो यहाँ ऊपर में पहले सौ इसको लिख दीजिए और फिर जो है से आपका एफ बराबर जो है से कितना है पच्चीस है, तो नीचे इसको पच्चीस से हम लिख दे रहे हैं। पच्चीस से काटेंगे तो आपको कितना आ गया, चार आपको आ गया, यानी कि P बराबर जो आपको आया से प्लस में चार डायोप्टर आपका आ गया। चार डायोप्टर जो आपको आया, तो अगर जो प्लस में आता है, प्लस में जो आपको आता है तो वह उत्तल लेंस होगा, और उत्तल लेंस तो आपका खुद यहाँ बोल ही है। अगर माइनस में आता तो माइनस में तो आपका खैर अवतल लेंस थोड़ी बोला है, माइनस में आएगा तो इतना याद रखें कि माइनस में आएगा तो अवतल लेंस हो जाएगा, प्लस में आएगा तो उत्तल लेंस हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या कि कौन सा पदार्थ लेंस बनाने में प्रयुक्त नहीं किया जा सकता है। माने कौन सा पदार्थ है जो लेंस बनाने में प्रयुक्त नहीं किया जाता है। ये बहुत मस्त क्वेश्चन है स्टूडेंट। तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, मिट्टी। किसी लेंस की फोकस दूरी निर्भर करता है, किसी लेंस की फोकस दूरी निर्भर करता है किसके ऊपर, तो लेंस के पदार्थ का अपवर्तनांक पर करता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन दिया है कि लेंस की क्षमता का एसआई मात्रक क्या होता है। तो लेंस की क्षमता का एसआई मात्रक जो होता है से क्या होता है, डायोप्टर होता है, जिसको हम कैपिटल डी से इसको सूचित करते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन दिया है क्या कि श्वेत प्रकाश में कितने रंग होते हैं। तो आपका श्वेत प्रकाश में जो है से कितना, सात रंग क्या है होते हैं, ठीक है।
अगला क्वेश्चन दिया है कि श्वेत प्रकाश को अवयवी रंगों में टूटने की क्रिया को कहते हैं। माने श्वेत प्रकाश को अवयवी रंगों में टूटने की क्रिया को कहते हैं क्या? तो उसको बोलते हैं प्रकाश का वर्ण विक्षेपण कहते हैं। प्रकाश का वर्ण विक्षेपण के मतलब है क्या कि जैसी जब प्रकाश प्रिज्म से होकर गुजरता है तो वह प्रिज्म क्या करता है कि उस प्रकाश के सभी सात रंग जो होता है प्रकाश में उसको अलग-अलग डिवाइड कर देता है। तो अलग-अलग जो भागों में जो बांटता है तो उस क्रिया को हम बोलते हैं वर्ण विक्षेपण कहते हैं। अगला क्वेश्चन दिया है क्या कि प्रकाश में किस रंग का तरंगदैर्ध्य अधिक होता है? प्रकाश में किस रंग का तरंगदैर्ध्य क्या है अधिक होता है? तो सबसे ज़्यादा तरंगदैर्ध्य जो है से लाल रंग का होता है। अगला क्वेश्चन दिया है क्या कि निकट दृष्टि वाले व्यक्ति किस लेंस का चश्मा व्यवहार करते हैं? निकट दृष्टि, निकट दृष्टि वाले व्यक्ति किस लेंस का चश्मा का व्यवहार करते हैं? तो वह लेंस आपका क्या है? अवतल लेंस है। अगला क्वेश्चन दिया है कि सिल्वर नाइट्रेट के विलयन में कॉपर डालने पर कौन धातु की प्राप्ति होती है? तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? चांदी। चांदी धातु की आपकी प्राप्ति होती है। अगला क्वेश्चन दिया है क्या कि शरीर में भोजन का पचना किस प्रकार की अभिक्रिया है? शरीर में भोजन का पचना जो है किस प्रकार की अभिक्रिया है? तो वह, तो वह आपका अभिक्रिया जो है से क्या दिया है? ऑक्सीकरण अभिक्रिया है। ठीक है। अगला क्वेश्चन दिया है क्या कि जिस न्यूनतम ताप पर कोई पदार्थ जलना प्रारंभ करता है उसे कहते हैं क्या? उसे कहते हैं तो उस, उसको आप बोलते हैं क्या? ज्वलन ताप कहते हैं। क्या कहते हैं उसको? ज्वलन ताप कहते हैं। अगला क्वेश्चन दिया कि खाना बनाने में प्रयुक्त द्रव्यभूत पेट्रोलियम गैस का मुख्य अवयव क्या है? तो मुख्य आपका अवयव जो है वह क्या है? ब्यूटेन है। क्या है? ब्यूटेन है। अगला क्वेश्चन दिया है कि बेरियम क्लोराइड के विलयन की जब सल्फ्यूरिक अम्ल से अभिक्रिया कराई जाती है तो उस अभिक्रिया को क्या कहते हैं? उस अभिक्रिया को जो हम कहते हैं वह अवक्षेपण अभिक्रिया कहते हैं। राइट आंसर अवक्षेपण हो गया। अगला क्वेश्चन दिया है कि किसी ताज़े तेल को बहुत दिनों तक सुरक्षित रखने के लिए किस गैस का उपयोग किया जाता है? माने किसी ताज़ा तेल को अगर सुरक्षित रखना है तो उसको किस गैस का उपयोग करके उसको हम सुरक्षित रख सकते हैं? तो आपका राइट आंसर इसमें दिया है क्या है? आपका राइट आंसर दिया है कि नाइट्रोजन। क्या दिया है? नाइट्रोजन दिया है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं कि वसायुक्त खाद्य पदार्थों को सड़ने से बचाने के लिए जिस बाहरी पदार्थ का इस्तेमाल किया जाता है वह कहलाता है क्या?
तो वह आपका राइट आंसर हो जाएगा एंटी एंटीऑक्सीडेंट एंटीऑक्सीडेंट, ठीक है। अगला क्वेश्चन दिया है क्या कि द्रवभूत पेट्रोलियम गैस का जलना किस प्रकार की अभिक्रिया है? तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? दहन। क्या हो जाएगा? दहन हो जाएगा। अगला दिया है क्या कि बैटरी में अम्ल होते हैं। बैटरी में जो अम्ल होता है वह अम्ल क्या होता है? तो सल्फ्यूरिक अम्ल होता है। क्या होता है? सल्फ्यूरिक अम्ल आपका होता है। अगला क्वेश्चन दिया है, जो बैटरी में देख रहे हैं ना पानी, उसी को बोलते हैं, जो बहुत बड़ा बैटरी होता है ट्रक में, इस सब में देखें उसी में पानी जो होता है वो सल्फ्यूरिक अम्ल होता है। अगला अगला क्वेश्चन दिया है कि इमली में कौन सा अम्ल होता है? इमली में जो अम्ल जो होता है वो कौन सा अम्ल होता है? तो आपका टार्टरिक अम्ल होता है। क्या होता है? टार्टरिक अम्ल होता है। अगला क्वेश्चन दिया है कि जल में अस्थायी खरापन दूर करने में किसका उपयोग किया जाता है? तो जल में अस्थायी खरापन को दूर करने में उपयोग जो किया जाता है वह उपयोग किसका किया जाता है? तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? सोडियम कार्बोनेट का उपयोग किया जाता है। एसिटिक अम्ल एक है, क्या है? एसिटिक अम्ल एक क्या है? तो एसिटिक अम्ल जो है आपका एक निर्मल, निर्बल अम्ल है, ठीक है। अगला दिया है कि ऐसा पदार्थ जिसका जलीय विलयन लाल लिटमस को नीला कर देता है क्या कहलाता है? माने ऐसा पदार्थ जिसका जलीय विलयन लाल लिटमस को नीला कर देता है क्या कहलाता है? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा कि उसे हम भस्म कहते हैं। भस्म कहिए या तो आप क्या कह सकते हैं, क्षार भी कह सकते हैं, ठीक ना। क्षार या भस्म ये दोनों एक ही है। अगला क्वेश्चन दिया है क्या कि कॉपर सल्फेट क्रिस्टल में क्रिस्टलन जल के अणुओं की संख्या रहती है, कितना रहती है? तो अणुओं की संख्या जो है से कितना है? पाँच है। अगला दिया है क्या कि सोडियम कार्बोनेट क्रिस्टल में क्रिस्टलन जल के अणुओं की संख्या रहती है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? दस हो जाएगा। कितना हो जाएगा? दस हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया क्या कि अम्ल का जलीय विलयन सुचालक होता है। अम्ल का जलीय विलयन सुचालक होता है, किसका सुचालक होता है? तो विद्युत का सुचालक होता है। अगला क्वेश्चन दिया है क्या कि हमारे जल का पीएच मान होता है, हमारे शरीर का पीएच मान जो है से कितना होता है? तो हमारे शरीर का पीएच मान जो होता है से सात से लेकर सात पॉइंट आठ के बीच होता है। कितना? सात पॉइंट सात से लेकर सात पॉइंट आठ के बीच होता है। अगला क्वेश्चन दिया है कि मनुष्य में कितने प्रकार के दांत पाए जाते हैं? तो मनुष्य में जो है जो दो जो दांत पाए जाते हैं वह चार प्रकार के दांत क्या पाए जाते हैं।
अगला क्वेश्चन दिया है कि प्रकाश संश्लेषण के द्वारा किसकी उत्पत्ति होती है? तो प्रकाश संश्लेषण के द्वारा जो है से मतलब क्या है, ग्लूकोज की उत्पत्ति होती है। अगला क्वेश्चन दिया है कि अमाशय में कौन सा एंजाइम पाया जाता है? अमाशय में कौन सा एंजाइम पाया जाता है? तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? पेप्सिन हो जाएगा। क्या हो जाएगा? पेप्सिन हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया है कि हरित लवक के अंदर झिल्लियों से बनी नालियां को क्या कहते हैं? हरित लवक के अंदर झिल्लियों से बनी नालियां को क्या कहते हैं? इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? थाइलाकाइड कहते हैं। क्या कहते हैं उसको? थाइलाकाइड इसको कहते हैं। अगला क्वेश्चन दिया है कि प्रकाश संश्लेषण की प्रकाशीय प्रतिक्रिया हरित लवक के किस हिस्से में होती है? तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ग्राना हो जाएगा। क्या हो जाएगा? ग्राना हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया है क्या कि मनुष्य में कितनी जोड़ी लार ग्रंथियां पाई जाती है? मनुष्य में कितनी जोड़ी लार ग्रंथियां पाई जाती है? तो आपका राइट आंसर कितना हो जाएगा? तीन हो जाएगा। कितना हो जाएगा? तीन हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया है क्या? अगला क्वेश्चन दिया है कि प्रकृति में ऑक्सीजन का संतुलन कैसे बना रहता है? तो प्रकृति में ऑक्सीजन का संतुलन कैसे बना रहता है? तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? प्रकाश संश्लेषण के द्वारा बना रहता है। ठीक है। अगला क्वेश्चन दिया है कि कवकों में किस प्रकार का पोषण पाया जाता है? कवकों में जो आपका पोषण पाया जाता है वह आपका पोषण क्या है? अवशोषक पोषण पाया जाता है। ठीक है। अगला क्वेश्चन दिया है क्या कि शिशुओं में दूध के प्रोटीन को थक्का बनाने के लिए कौन सा एंजाइम पाया जाता है? कौन सा एंजाइम पाया जाता है? मतलब कहना हुआ क्या कि बच्चे में दूध के प्रोटीन को थक्का बनाने के लिए कौन सा विशेष एंजाइम पाया जाता है? तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? रेनिन हो जाएगा। क्या हो जाएगा? रेनिन हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया क्या कि सूर्य प्रकाश का रूपांतरण किस रासायनिक ऊर्जा के रूप में होता है जो हमारे उपचार के लिए सीधे प्रयुक्त किया जाता है? तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? एटीपी हो जाएगा। क्या हो जाएगा? एटीपी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया है क्या, श्वसन क्रिया किस प्रकार की प्रतिक्रिया है? श्वसन क्रिया किस प्रकार की प्रतिक्रिया है? तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑक्सीकरण हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया है क्या कि ट्रैकिया में पीछे वायु नली किन दो भागों में विभाजित होती है? ट्रैकिया के पीछे वायु नली किन दो भागों में विभाजित होती है? तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ब्राकाई हो जाएगा। क्या हो जाएगा? ब्राकाई हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया है कि मनुष्य में कितनी जोड़ी पसलियाँ पाई जाती है? मनुष्य में कितनी जोड़ी पसलियाँ पाई जाती है? तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? बारह पसलियाँ पाई जाती है। अगला क्वेश्चन दिया है कि मनुष्य में फेफड़े का महत्तम आयतन कितनी होती है? मनुष्य में फेफड़े का महत्तम आयतन कितनी होती है? तो आपका राइट राइट आंसर हो जाएगा कितना? कि चौवन सौ से छः हज़ार मिलीलीटर हो जाएगा। कितना? चौवन सौ से छः हज़ार मिलीलीटर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया है कि बिना किसी अतिरिक्त प्रयास के मनुष्य कितने हवा सांस लेता और छोड़ता है? माने बिना किसी अतिरिक्त प्रयास के मनुष्य कितने हवा सांस लेता है और छोड़ता है? तो आपका राइट राइट आंसर जो है से क्या हो जाएगा? आपका राइट आंसर पाँच सौ मिलीलीटर हो जाएगा। ठीक है, आज इतने ही तक पचास सौ क्वेश्चन को हम बारीकी से डील किए हैं। और अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल से जुटे रहने के लिए सब्सक्राइब कीजिए। और यहाँ तक कि मैं ये भी बता देना चाहता हूँ कि जो भी स्टूडेंट लोग जो घर बैठे मतलब कोचिंग संस्था तो ऐसे सब बंद है, जो पढ़ाई नहीं कर पा रहे हैं, वो अपने दोस्तों को पास उनको भी शेयर कर दे कर दीजिए कि ताकि वो भी अपना घर बैठे मतलब लाभ उठा सकें। धन्यवाद।